जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप सभी लोग एकदम मस्त होंगे। और मैं ये आशा करता हूं कि आप लोग इसी के इंतजार में थे कि कब applied mathematics second की क्लास चलेगी। ऐसा शेड्यूल के हिसाब से आपको बताया गया था कि applied mathematics second की जो क्लास होगी वो 21 जून को होगी, ये तो बताया गया था। लेकिन जो कुछ चीज़ें भी अधूरी रह गई थी जो आपको नहीं पता है वो क्या है, आपको ये जानना है इसमें कि applied mathematics second की क्लास कितने दिन चलेगी और किस दिन हम कौन सा यूनिट आपका फिनिश करने वाले हैं। तो एक बार तसल्ली से देख लीजिए ताकि आप उस दिन एकदम खा पी के रेडी रहें, अपने पास कुरकुरा उरकुरा रख लो यार, क्योंकि हम लोग क्लास मैराथन टाइप होने वाली है और एक दिन में ख़त्म तो होगी नहीं वो चीज़। अब सुनो, जो आप लोग के मैथमेटिक्स सेकेंड की क्लास होगी, पहली क्लास कब होने वाली है? देखिए हम स्टार्ट कब कर रहे हैं, इक्कीस जून से हम क्या कर रहे हैं आप लोगों का स्टार्ट कर रहे हैं। कब से? हम 21 जून से, यानी जो आपका पहला क्लास होगा वो कब होगा आपका 21 जून को होगा। ठीक, अगर मैं बात करूं दूसरे क्लास की तो दूसरा क्लास कब होगा आपका? ऐसे देखो चार यूनिट है ना, मैं चार बना दे रहा हूं क्योंकि अभी मैं रूम पर हूं तो मैं स्टूडियो पर नहीं जा पाया हूं, इसलिए मैं इसी बोर्ड पर बना दे रहा हूं ताकि आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाए। ठीक है, अब देखिए 21 जून को हम लोग जो आपका पहला यूनिट है हम क्या करेंगे, उसे कवर करेंगे। यानी पहले यानी 21 जून को हम क्या कवर करने वाले हैं, आपका फर्स्ट यूनिट कवर करेंगे। सुन, सुन लीजिए मेरी बात, पहले बात आया 22 जून को। 22 जून को कौन सा आपका यूनिट फिनिश होगा? 22 जून को आपका कौन सा यूनिट फिनिश होगा? यहाँ देखिए 22 जून की अगर बात करूं तो 22 जून को हम फिनिश करेंगे आपका सेकेंड यूनिट। क्या? सेकेंड यूनिट हम आपका फिनिश करेंगे। ठीक है, अगर मैं बात करूं तीसरे यूनिट, मतलब तीसरे दिन क्या करने वाले हैं, ये यानी पहला हुआ 21, दूसरा हुआ 22। अगर मैं तीसरा बात कर लूं, तीसरा कौन सा है हमारा आपका 23 जून। क्या? 23 जून, यानी 23 जून को जो हम फिनिश करेंगे आपका कौन सा सर यूनिट, आपका हम तीसरा यूनिट फिनिश करेंगे। अभी सब बता रहा हूं, ठीक है ना। बात करूं मैं 24 जून को, क्या सर 24 जून को क्या होगा? 24 जून की बात करूं तो 24 जून को हम फिनिश करेंगे आपका कौन सा यूनिट, चौथा यूनिट। और आप जानते हैं, अगर आप मैथमेटिक्स का थोड़ा सा भी वीडियो या आप syllabus अगर पढ़े होंगे तो ये आपको पता लग गया होगा कि लगभग में आपके चार यूनिट हैं आपके एग्जाम में। तो ये चार यूनिट का मैंने आपको डेट बता दिया कि पहला आपका चलेगा 21 जून को, दूसरा कब चलेगा आपका 22 जून को चलेगा, और तीसरा कब चलेगा 23 जून को चलेगा, और चौथा कब चलेगा 24 जून को चलेगा। यानी इन चार दिनों में पूरी की पूरी मैथमेटिक्स आपकी फिनिश हो जाएगी। और ऐसा नहीं है कि हवाई फायरिंग करेंगे, बिल्कुल हवाई फायरिंग नहीं करेंगे, केवल और केवल मोस्ट पीवाईक्यू के जो का मतलब जो अभी अभी तक क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने को मिले होंगे, लगभग में तीन चार साल के, उन्हीं क्वेश्चन को रिपीट करते हुए उसको करेंगे। पहले फार्मूला देखेंगे, फार्मूले के बाद फिर न्यूमेरिकल देखेंगे। ऐसे करते करते हम अपना हम ये चारों यूनिट खत्म करेंगे। बात करते हैं सर टाइमिंग क्या होने वाली है, तो अगर मैं बात करूं कि ये है आपकी टाइम, सुन लीजिए टाइम क्या है आपका, क्योंकि मैं इस वीडियो को पहले क्यों अपलोड कर रहा हूं, ताकि आप एक बार रेडी हो जाएं। अब सुनिए टाइम क्या होने वाला है। देखिए हम लोग स्टार्ट करेंगे अपना क्लास कै बजे से, फोर पी एम से स्टार्ट करेंगे। कै बजे से, चार बजे से, यानी शाम के चार बजे से अपनी क्लास हम स्टार्ट करेंगे। ठीक, अब ऐसा मत सोचना यार कि अब सर यहाँ से पढ़ा रहे हैं यानी मैथमेटिक्स की पूरी क्लास लग रहा है व्हाइट बोर्ड से ही लेने वाले। अरे बिल्कुल नहीं, स्टूडियो से लेंगे, स्मार्ट बोर्ड पे फर्स्ट क्लास लाइट वाइट, हम भी गोरे दिखेंगे, वहाँ से हम लोग क्लास लेने वाले हैं। कब तक चलेगी? अब आई होप चार से सात बजे तक आपकी क्लास क्या होने वाली है, ये रन करने वाली है। यानी तीन घंटे, तीन घंटे, तीन घंटे, तीन घंटे, यानी ओवरऑल बारह घंटे में हम क्या करेंगे, आपका applied mathematics second का पूरा syllabus फिनिश कर देंगे। फिर डिमांड आता है सर हमारा अगर एग्जाम है एक तारीख को तो हमको उस, उसके पहले भी कुछ चाहिए। तो अभी देखते हैं, पहले आप इसे कवर करिए। ठीक, अगर आप इसको मन से पढ़ लेते हैं तो ये मेरी जिम्मेदारी है, घबराइए नहीं, कि पूरा का पूरा आपका syllabus यहीं से कवर हो जाएगा। और जितने भी क्वेश्चन पिछली बार आप लोगों ने देखा था, सभी लोगों ने देखा था मेरे साथ, मैंने आपको फर्स्ट सेमेस्टर में अप्लाइड फिजिक्स फर्स्ट पढ़ाया था, applied mathematics फर्स्ट पढ़ाया, अप्लाइड केमिस्ट्री पढ़ाया, मैंने आपको तीनों का तीनों विषय पढ़ाया था। ठीक, तो उसमें भी आप लोगों ने देखा था कि मैंने लगभग लगभग में, अब ऐसा नहीं मैं खुद पढ़ाई कर रहा हूँ, आप भी लोग जान रहे हैं जो बच्चे पढ़े हैं मुझसे, कि एक ही वीडियो से कितने सारे क्वेश्चन आपके मैच हुए थे और मैं ऑन the spot इन चीज़ों को लेकर उतरा था। ऐसा नहीं है कि मैं केमिस्ट्री का प्रोफेशनल टीचर हूँ, ऐसा नहीं है कि मैं फिजिक्स का प्रोफेशनल टीचर हूँ, नहीं आता है, लेकिन जिस हिसाब से मुझे मैथ आता है उसके हिसाब से वो चीज़ें उतनी नहीं आती हैं, आती हैं लेकिन हाँ ये है कि अगर कल आपका एग्जाम है तो इतना कंटेंट आपको दे देंगे कि उसी में आप पास हो जाएंगे, ये चीज़ है यहाँ पर। तो ये पूरा आपका क्या है, applied mathematics लिख दे रहा हूँ, applied mathematics क्या है आपका, ये सेकेंड का क्या है आपका टाइम टेबल है, ये ध्यान रहे। और ये चार दिन हमारे साथ जुड़ कर देखिए, अगर ना मज़ा आए तो फिर एक बार जितना वीडियो रहेगा ना सारे पे डिसलाइक करके चले जाइएगा। ये मैराथन की क्लास का जो पीपीटी बना रहा हूँ मैं, लगभग मैं चार दिन पाँच दिन से उसी में लगा हुआ हूँ मैं, जो बच्चे जुड़े हुए हैं मुझसे वो जान रहे हैं इस चीज़ को। तो ऐसा नहीं है कि ओवरव्यू टाइप से निकल जाएंगे, बिल्कुल नहीं, थोड़ा जुड़ के देखिए यार, मज़ा तो भरपूर हम लाएंगे, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ कि ये आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। अभी ये वीडियो आप शॉर्ट्स में देख रहे हो या प्रीमियम देख रहे हो, जैसे भी देख रहे हो वीडियो को देख लीजिए। और एक बार ये जो मैं टाइम टेबल बताया हूँ, इस टाइम टेबल को क्या कर लीजिए आप नोट करके रख लीजिए, ठीक है। क्लासेस आपकी वही चलेंगी स्टूडियो से, इस व्हाइट बोर्ड पे हम नहीं लेने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं आपसे हम इक्कीस तारीख को शाम चार बजे, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त, जय हिंद।